नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ABHISHEK CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ICAR IARI Technician Exam Model Paper 8, इससे पहले 7 मॉडल पे, पेपर आपको प्रोवाइड करा दिए हैं, वो आपको देखने हैं। सभी महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपके लिए प्रोवाइड करा रहा हूँ। ICAR Technician Exam को देखते हुए आपके एडमिट कार्ड भी जारी हो चुके हैं और जल्द ही कुछ ही दिनों बाद आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगी। अच्छे से तैयारी करनी है एंड आपको इन मॉडल पेपर की पीडीएफ मिल जाएगी। सभी प्रकार की समस्या के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, सिलिकॉन हाइड्रोजेल का सबसे आम उपयोग किसका बना रहा है? तो ये आपको मालूम होना चाहिए, संपर्क लेंस का। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानवरों की प्रजातियों की अधिकतम संख्या किस समूह से संबंधित है? तो ऑर्थोपोडा से, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा साम्राज्य बैक्टीरिया का प्रतिनिधित्व करता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मोनेरा, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंट्रोवियस वर्मिकुलस जो सीकम और वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स को प्रभावित करता है, उसे सामान्यतः क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट यहाँ आंसर हो जाएगा फिन वार्म, यानी कि ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट, डाउन सिंड्रोम को इस रूप में भी जाना जाता है, तो मंगोलवाद, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एंट्रिक किण्वन किण्वन है जो जुगाली करने वाले जानवरों के पाचन तंत्र में होता है। यह उत्सर्जन में वृद्धि के कारणों में से एक है। इन ऑप्शन में से आपको चुनना है, तो मीथेन उत्सर्जन में वृद्धि के कारणों में से एक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, गोभी का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो गोभी का खाने योग्य भाग कली है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। दोस्तों, मैंने वन लाइनर क्वेश्चन प्रोवाइड कराए हैं क्योंकि वन लाइनर क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इसमें शामिल किए हैं। 10 मिनट में 60 प्लस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एंड आपको पीडीएफ अवश्य पढ़नी है। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। भारतीय रुपयों को नई पहचान प्राप्त कब हुई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये 15 जुलाई 2010 में भारतीय रुपया चिन्ह ये आया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक जिस बैंक के माध्यम से भारत के विदेश व्यापार का वित्त पोषण करने के लिए मदद करता है, तो ये एग्जिम बैंक है। 2 जनवरी 1982 की स्थापना हुई थी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निवेश के संदर्भ में ए ए ए प्लस और ए ए ए से क्या तात्पर्य है? तो एक क्रेडिट रेटिंग होगा। कोर बैंकिंग सर्विसेज में कोर सी ओ आर ई का पूरा नाम क्या है? तो centralisation online real time exchange होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समिति के आधार पर नाबार्ड को स्थापित किया गया था? तो इस शिवरामन समिति के सिफारिश के आधार पर नाबार्ड को स्थापित किया गया था 12 जुलाई सन 1982 को। नाबार्ड का पूरा नाम राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक है। विश्व के किस बैंक की उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की कहा जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ यानी कि आईडीए को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसएलआर का पूरा नाम क्या है? तो स्टेलेटरी लिक्विडिटी रेडियो है एसएलआर का पूरा नाम। ये फुल फॉर्म आपको दिख रही होंगी। आईपीओ का पूरा नाम क्या है? तो इंटरनल पब्लिक ऑफरिंग इसका पूरा नाम हो जाएगा। बैंकिंग क्षेत्र किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो सेवा क्षेत्र यानी कि सर्विस सेक्टर के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला व्यावसायिक बैंक जिसका स्वामित्व व प्रबंधन पूर्णतः भारतीयों के पास था, तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया 21 दिसंबर 1911 स्थापना। दोस्तों आपको जो है ये चैनल ज्वाइन करना है, आपको अवश्य ज्वाइन करना होगा। ICAR Technician Exam के लिए हेल्प यहाँ से पूरी तरह मिलेगी एंड आपको आपके फ्रेंड्स को भी शेयर करना होगा ताकि उन्होंने भी अगर ICAR का ये फॉर्म अप्लाई किया है तो उनको भी आपको थोड़ी बहुत मदद मिल सकेगी। अगला प्रश्न है, वेस्ट बैंक नामक क्षेत्र किन, किस नदी के पश्चिम में स्थित भूक्षेत्र है? तो जॉर्डन नदी। विश्व का सबसे शांत सीमा रेखा के रूप में माने जाने वाली 490 समांतर अक्षांश रेखा किन दो देशों को अलग करती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा को ये अक्षांश रेखा जो है अलग करती है। अगला प्रश्न है, ओबरा परियोजना यानी कि ओबरा प्रोजेक्ट किस राज्य की ताप विद्युत परियोजना है? तो ये यूपी की यानी कि उत्तर प्रदेश की है।
अगला प्रश्न है, किस देश में ट्यूलिप की खेती सर्वाधिक प्रसिद्ध है? तो नीदरलैंड्स में है। भारत में प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र की स्थापना कब तथा कहां पर की गई थी? तो ये नाइनटीन टू उन्नीस सौ दो में शिवा समुद्रम में की गई थी। भैंसा सिंगी नामक जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? तो भैंसा सिंगी नामक जनजाति है नागालैंड के अंतर्गत पाई जाती है। अगला प्रश्न है, भारत का एक राज्य मणिपुर किस देश की सीमा पर स्थित है? तो यह म्यांमार देश की सीमा पर स्थित है। भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मासिनराम किस राज्य में है? तो मेघालय में है। दंडकारण्य प्रोजेक्ट यानी कि मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो ये बस्तर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की गंग नहर को पानी किस नदी से प्राप्त होता है? तो गंग नहर को पानी जो है सतलज नदी से प्राप्त होता है। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सरदार सरोवर किस राज्य में है? तो ये गुजरात में है। बरौनी तेल शोधन कारखाना ऑयल रिफाइनरी किस राज्य में है? बरौनी की बात आएगी तो ये बिहारी, बिहार में स्थित है। ब्राजील स्थित अमेजन बेसिन के वन क्या कहलाते हैं? तो ये शैल वॉश कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, अफ्रीका में ओस्वान बांध किस नदी पर है? तो ये नील नदी पर है। रबात किस देश की राजधानी है? तो ये मोरक्को की है। भारत में कितना क्षेत्र वनों से जो है घिरा हुआ है? तो सात सौ बावन पॉइंट तीन लाख हेक्टेयर ये घेर रखा है, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में कितनी बाघ परियोजनाएं कार्यरत है? तो 23 है। फ्री टाउन किस देश की राजधानी है? तो सिएरा लियोन की ये राजधानी है। दोस्तों छांट छांट कर मैंने आपको प्रश्न यहाँ पर लिए हैं, काफ़ी मेहनत के बावजूद मैंने आपको ये उपलब्ध कराए हैं। तो आपको बढ़िया से तरीके से पढ़ना है ताकि आपको एग्जाम में हेल्प हो सके एंड पीडीएफ आपको अवश्य पढ़नी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित यानी कि लैंड लॉक्ड देश कौन सा है? तो मंगोलिया है। एंड करीबा बांध कहाँ स्थित है? तो ये जाम्बिया में ज़ाम्बेज़ी नदी पर स्थित है। विश्व प्रसिद्ध उलांग किस्म की चाय किस देश में पैदा की जाती है? तो ये चाय ताइवान में पैदा होती है। अगला प्रश्न है, सुएज नहर के दोनों सिरों पर स्थित नगरों के नाम क्या है? तो एक तो सुएज है एंड एक है पोर्ट शहीद। बुल्गारिया की राजधानी तो सोफिया होगी। तुंगभद्रा तथा भीमा नदियाँ किस नदी की सहायक नदी है? तो ये कृष्णा नदी की सहायक नदी हो जाएंगी।
दोस्तों, आपको एक ebook भी लेनी होगी क्योंकि ebook में हज़ारों प्रश्न शामिल किए हैं जो इस एग्जाम में आने की उनकी पूरी पूरी संभावनाएं है। एक बार आपको ई ebook ज़रूर लेनी है और ebook के माध्यम से बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाई करनी है। ebook की जो है लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध हो जाती है, वहाँ से आप देख सकते हैं। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी की अगर बात आती है तो पारसनाथ का नाम आता है। एंड भारत की सबसे बड़ी नहर परियोजना कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, जो रास्ता नहर के नाम से भी जानी जाती है। नेक्स्ट, भांगड़ा भाखड़ा नांगल परियोजना में मानव निर्मित झील को किस नाम से जाना जाता है? तो गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। किस ग्रह का लाल तारा यानी कि रेड स्टार की संज्ञा दी जाती है? तो मंगल ग्रह को ये दी जाती है, जिसे हम लाल तारा भी कहते हैं। नेक्स्ट, उत्तरी अमेरिका में स्थित माउंट मैकले किस पर्वत की चोटी है? तो रॉकीज पर्वत की चोटी है। एंड नीदरलैंड में समुद्र से लिए गए भूभाग को किस नाम से जाना जाते हैं? तो फोल्डर के नाम से जाना जाता है। लंदन किस नदी के तट पर स्थित है? तो टेम्स नदी के तट पर स्थित है। एंड भारत की सर्वाधिक गहरी खान कौन सी है? तो कोलार की खान होगी। आप भारतीय अंतरिक्ष शोध संस्थान ISRO कहाँ स्थित है? बंगलोर में स्थित है दोस्तों। नेक्स्ट, किस देश के घास के मैदान पंपास कहलाते हैं? तो अर्जेंटीना के घास के मैदान को हम पंपास के नाम से जानते हैं। देश में मौसम मानचित्र बनाने का प्रमुख कार्यालय किस नगर में स्थित है? तो ये पुणे के अंदर है। एंड मचकुंड जल विद्युत परियोजना किन राज्यों का संयुक्त उपक्रम है? तो ये ओडिशा एंड आंध्र प्रदेश की परियोजनाएं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश हिमालय का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो नंदा देवी है। भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य महाराष्ट्र होगा। ब्लैक हिल ब्लू पर्वत तथा ग्रीन पर्वत नामक पहाड़ियाँ अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट, बृहत ज्वार उस समय आता है जब जो है पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य एक सीधी रेखा में होते हैं, तब बृहत ज्वार के नाम से जाना जाता है। दक्षिणी अमेरिका का कौन सा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है? तो ब्राजील है। एंड मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों के समूह को छिद्र ग्रह के नाम से जानते हैं। दोस्तों, ये यहाँ पर श्रृंखला समाप्त होती है। नेक्स्ट रोज मैं आपके लिए कुछ इसी प्रकार लेकर आऊँगा जो दस दस मिनट में इसी प्रकार लेकर आऊँगा, जो दस मिनट में आपके पचास प्लस क्वेश्चन रहने वाले हैं, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों, किसी भी प्रकार का किसी से भी पेड कोर्स आपको नहीं खरीदना है। हमारे द्वारा आपको बढ़िया तरीके से इन बचे हुए टाइम में जो है बढ़िया मटेरियल उपलब्ध करवाया जाएगा। एंड आपको ebook ebook भी जल्द हम प्रोवाइड करवाने वाले हैं।
एक दो ebook हमने पहले लॉन्च कर दी है, तो वो ebook आपको अवश्य पढ़नी है, उसके बाद ही आपको हम पर विश्वास हो सकता है। ठीक है, धन्यवाद प्यारे दोस्तों।